आप सबको मेरा नमस्ते। ये सेशन में मैं आपको तीन ट्यूटोरियल दिखाने वाली हूँ। एक तो है प्री प्रेगनेंसी के बारे में ट्यूटोरियल दिखाने वाली हूँ। प्री प्रेगनेंसी मतलब जो औरत की शादी हो गई है और वो अभी प्रेगनेंसी प्लान कर रही है, ठीक है? तो वो जो टाइम पीरियड है कि शादी हो गई, अभी वो जो फैमिली है वो फैमिली प्लानिंग कर रहा है और you know सोच रहा है कि अच्छा अभी you know we want to start family मतलब फैमिली चालू करना है। तो वो टाइम पीरियड में हम लोग कैसे क्या करेंगे, आ, क्या माँ को वो औरत को क्या खाना है, तो मैं उसके बारे में मैंने ट्यूटोरियल बनाया हुआ है। आ, बहुत सारे जो पौष्टिक तत्व है वो अगर माँ को हम लोगों ने ये टाइम में अगर खिलाया तो बच्चे के वज़न, जब भी बच्चा पैदा होता है तो बच्चे का वज़न अच्छा हो सकता है, ठीक है। उसमें सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट तो है आपका प्रोटीन, क्योंकि क्या देख रहे हैं हम लोग कि जो औरतें हैं वो उनमें प्रोटीन की मात्रा बहुत कम है, ठीक है। तो आपको वो प्रोटीन डेफिनेटली वो प्री प्रेगनेंसी में देना है, खाने के माध्यम से प्रोटीन देना है। बहुत सारे ऐसे न्यूट्रिएंट है जैसे फोलेट है, जैसे आपने पहले तो देख लिया है ट्यूटोरियल तो मुझे ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन फोलेट है, कोलिन है, विटामिन बी ट्वेल्व है, विटामिन ए है, you know calcium है, आयरन है, विटामिन सी रिच फूड है। तो बहुत सारे ये जो न्यूट्रिएंट है, you know सूक्ष्म न्यूट्रिएंट और बड़े वाले न्यूट्रिएंट, दोनों को ध्यान में रख के आपको माँ को ये सब सलाह देनी है, उनको ये ट्यूटोरियल दिखाना है, ठीक है। उसमें आपको दूसरा एक ध्यान में रहे कि माँ को अच्छी चर्बी की भी बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो माँ को बोलो कि घी खाए, मक्खन खाए, you know अगर रिफाइंड तेल नहीं खाना है, जितना हो सके रिफाइंड तेल मत खिलाओ, घी मक्खन खाएगी तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। या तो लोकली कोई भी तेल अगर अवेलेबल है, या तो सरसों का तेल है, या तो you know मूंगफली का तेल है, या तो तिल का तेल है, तो वो भी चलेगा, लेकिन कच्ची घानी का मैं प्रेफर करती हूँ, उसमें ज़्यादा केमिकल्स नहीं होते। और दूसरा क्या है कि माँ को रेस्ट की बहुत ज़रूरी है, औरतों को, you know तो कोई जो अगर कुछ सेवन करती हो, तम्बाकू का सेवन करती हो, या कभी-कभी वो लोग महुआ का ड्रिंक पीते हैं, you know ताड़ी पीते हैं, तो वो बस सब भी आपको बताना है कि ये सारे जो जिसकी एडिक्शन हो वो वो एडिक्शन वाला ना पिए। ज़्यादा चाय कॉफ़ी वो भी अच्छा नहीं है, ठीक है, एक ग्लास शक्कर कम करना है खाने में, You know carbohydrate की मात्रा आपको कम रखनी है, इंसुलिन रेजिस्टेंट नहीं होना चाहिए, बिकॉज़ हमारे भारत में अभी जेस्टेशनल डायबिटीज़ बोलते हैं, जैसे प्रेगनेंसी में डायबिटीज़ होना, उसकी मात्रा भी बढ़ रही है, ठीक है। तो ऐसा ना होए, ब्लड प्रेशर ना होए प्रेगनेंसी में, वो सारे प्रॉब्लम ना होए, इसलिए आपको उसकी जो प्री प्रेगनेंसी टाइम में उसकी जो खान पान है उस पर आपको बहुत ध्यान देना है, ठीक है। जितना हो सके डाइटरी डाइवर्सिटी होना चाहिए खाने में, अलग अलग तरह का प्रकार का खाना होना चाहिए और उससे उसका वज़न भी अच्छा बढ़ेगा, उसकी जो मांसपेशियाँ है वो भी बढ़ेगी और उसका जब भी वो प्रेग्नेंट होगी तो पहले तो हमें मालूम है कि पहले दो महीना तीन महीना वो हमारे पास आती नहीं है, लेकिन वो टाइम में बच्चे का जो मस्तिष्क बनता है, you know neural tube बनता है जो आपने देखा पहले, आ, उसका जो सारा जो पूरा जो शरीर बनता है वो पहले दो तीन महीने में आ, बनना चा बन ऑलमोस्ट रेडी हो जाता है, राइट। तो अगर माँ का न्यूट्रिशन बहुत ठीक है पहले से ही, ठीक है, जैसे वो प्रेग्नेंट हुई तो उसके जो बच्चे के जो शरीर के अवयव you know organs बन रहे हैं वो बहुत अच्छे बनेंगे, ठीक है। और दूसरा क्या है कि main thing is neural tube, जो जो जिससे मस्तिष्क और स्पाइनल कॉर्ड बनता है, वो ठीक होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर बी ट्वेल्व कोलिन और आपका अगर फोलेट कम है खाने में तो वो मादर को न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट्स बच्चे को होना डेफिनेटली, मतलब you know it can increase the risk, ठीक है। तो वो आपको ध्यान में रखना है। जो भी आप देखिए आपको डायरी में नोट करना है कि क्या क्या इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है तो आपको याद रहे, ठीक है। कभी कभी आपको दो तीन बार ये ट्यूटोरियल देखना पड़ेगा, तो डेफिनेटली आप दो तीन बार ट्यूटोरियल देखिए और समझिए, और ये इन्फॉर्मेशन आपको जो भी शादीशुदा औरतें हैं जो जो बच्चा प्लानिंग कर रही है वो आपके एरिया में आपको उनको दिखाना है। दूसरा है किशोरी वय की लड़की लड़के हैं उनको क्या न्यूट्रिशन पोषण देना है, आ, मतलब वेजिटेरियन रेसिपीज़ है उनकी और नॉन वेज रेसिपीज़ है, ठीक है। तो ये ट्यूटोरियल, तीनों ट्यूटोरियल आपको अडोलेसेंट जो किशोरी वय की लड़कियाँ फैमिली में जहाँ पे किशोरी वय की लड़की या लड़के हैं उनको भी दिखाने हैं, या तो जहाँ पे you know शादी हो गई है और वो जो प्लान कर रहे है you know pregnancy का, तो वो फैमिली में भी आपको दिखाना है, ठीक है। अडोलेसेंट जैसे किशोरी वय की लड़कियों का पोषण बहुत ही ज़रूरी है, इतना ही ज़रूरी है जितना पोषण आपके जो औरतें हैं जो फैमिली प्लान कर रही है, उतना ही you know उनके लिए भी ज़रूरी है, ठीक है? तो किशोरी वय की लड़कियों को भी आप ये वेजिटेरियन नॉन वेजिटेरियन रेसिपीज़ दिखाइए। जो फैमिली नॉन वेज है उनको नॉन वेज रेसिपीज़ भी दिखाइए, जो वेजिटेरियन है उनको सिर्फ वेजिटेरियन रेसिपीज़ दिखाइए, ठीक है? आ, लेकिन आ, हमारे भारत में आ, जो जो रिपोर्ट आया हुआ है सी एन एस रिपोर्ट, उसमें किशोरी वय की लड़कियों को बहुत भारी मात्रा में अनीमिया है, ठीक है? बी ट्वेल्व डेफिशिएंसी भी है, उनको फोलेट डेफिशिएंसी है। तो हमारी लड़कियाँ जो है जो कल कल जाके माता बनने वाली है, you know उनका पोषण ठीक तरह से नहीं हो रहा है। तो आपको ये तीनों ट्यूटोरियल ध्यान में रखने हैं कि कौन सा कौन सा खाना उनके उसमें जाना चाहिए you know हर रोज़ के खाने में, और उनको प्रेगनेंसी, फ्यूचर प्रेगनेंसी के लिए उनको सक्षम करना है, ठीक है? Thank you.
पूर्व गर्भावस्था के पोषण के स्पोकन ट्यूटोरियल में आपका स्वागत है। इस ट्यूटोरियल में हम सीखेंगे प्रजनन और पूर्व गर्भावस्था के दौरान पोषण संबंधी जरूरतें। पहले शुरू करेंगे प्रोटीन से। प्रोटीन मांसपेशियों के ऊतकों के विकास और रख-रखाव के लिए जरूरी होता है। ये कोशिकाओं को ठीक करने, हड्डी के विकास और जोड़ों के लिए जरूरी होता है। ये रोग प्रतिरोधक शक्ति बढ़ाने में, तंदुरुस्त जिगर बनाए रखने में और ऊर्जा देने में भी मदद करता है। प्रोटीन ऐसे रसायन बनाता है जो हाजमे में मदद करते हैं, शरीर में जहरीले पदार्थों को तोड़ते हैं, खून में शुगर की मात्रा बनाए रखते हैं और दिमाग से संकेत इधर-उधर ले जाते हैं। प्रोटीन की कमी से भ्रूण का उम्र के हिसाब से कम विकास होता है, जैसे कम लंबाई, और फिर याददाश्त, हाथ, अंगूठे और उंगलियों पर भी नियंत्रण नहीं होता। इन्फेक्शन का खतरा भी ज्यादा रहता है। बड़ी उम्र के लोगों में ये सब होता है। झुर्रियाँ, बालों का गिरना, थकान और कमजोरी। बार बार इन्फेक्शन और मांसपेशी को नुकसान होता है। एक और प्रोटीन होता है केराटिन, जो कि बालों, नाखूनों और त्वचा का जरूरी हिस्सा होता है। खास बात यह है कि प्रोटीन अलग-अलग पदार्थों से बना होता है, जिसे अमाइनो एसिड कहते हैं। पूरे 22 अमाइनो एसिड्स होते हैं, जिसमें से 9 अमाइनो एसिड्स खाने में से लेने पड़ते हैं। आइए देखें दो तरह के प्रोटीन, जो हैं पूरा प्रोटीन और अधूरा प्रोटीन। पहले बताए गए 9 अमाइनो एसिड्स जानवरों के प्रोटीन में मिलते हैं, इसीलिए जानवरों के प्रोटीन को पूरा प्रोटीन कहते हैं। और पौधों के प्रोटीन में ये 9 जरूरी अमाइनो एसिड्स कम मात्रा में होते हैं।
जैसे कि अनाज में लाइसिन और दालों में मेथियोनिन कम होता है। इसीलिए ये ज़रूरी है कि अलग-अलग पौधों का प्रोटीन साथ-साथ खाया जाए, जैसे कि अनाज और दाल साथ-साथ खाने चाहिए, क्योंकि इससे ज़रूरत के हिसाब से अमाइनो एसिड मिलता है। अब पोषक तत्व चर्बी की बात करेंगे। अच्छी सेहत के लिए खाने से मिलने वाली बढ़िया किस्म की चर्बी खाने चाहिए। कुछ चर्बी इंसान का शरीर नहीं बना पाता, जैसे कि ओमेगा थ्री फैटी एसिड, इसीलिए ये खाने में से लेना चाहिए। ये दिल को तंदुरुस्त रखता है, शरीर की सूजन को कम करता है और स्त्री को गर्भ धारण करने में मदद करता है। ये शिशु के समय से पहले जन्म होने के खतरे को भी कम करता है और उसकी बुद्धि बढ़ाता है। प्रोटीन और चर्बी के बाद हम विटामिन ए की बात करेंगे। विटामिन ए आँखों को तंदुरुस्त रखने में और कोशिकाओं को बढ़ाने में मदद करता है, स्त्री को गर्भ धारण में मदद करता है और पूर्व गर्भावस्था में उसकी रोग प्रतिरोधक शक्ति भी बढ़ाता है। विटामिन ए की ही तरह विटामिन बी कॉम्प्लेक्स भी बहुत ज़रूरी है स्त्रियों की ताकत और जीवन भर की तंदुरुस्ती के लिए। तमाम बी विटामिन में से हम सबसे पहले बात करेंगे विटामिन बी सिक्स पायरिडॉक्सिन की। विटामिन बी सिक्स पायरिडॉक्सिन शरीर के तंत्रिकाओं के चलने के लिए जरूरी है, जिससे कि बुद्धि का विकास होता है और यह गर्भावस्था में जी के मचलने से भी राहत देता है। अगला पोषक तत्व है विटामिन बी ट्वेल्व, जो कि फोलेट और कोलिन दोनों के साथ मिलकर अनीमिया और न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट से बचाता है। न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट जन्म से ही हुई वो कमियां हैं जो गर्भावस्था के पहले महीने में बनने वाले रीढ़ की हड्डी और तंत्रिकाओं के केंद्र पर असर करती हैं। न्यूरल ट्यूब भ्रूण का वो हिस्सा है जो आगे जाकर दिमाग और रीढ़ की हड्डी बनता है। इसीलिए ये जरूरी है कि गर्भवती होने से पहले शरीर में फोलेट, विटामिन बी ट्वेल्व और कोलिन की मात्रा भरपूर हो। विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से अनीमिया, बांझपन और गर्भपात होता है। अब एक और जरूरी पोषक तत्व के बारे में सीखेंगे जो है फोलेट, जिसे विटामिन बी नाइन भी कहते हैं। शरीर में तंदुरुस्त कोशिकाएं बनाता है। कोशिकाएं ऑक्सीजन को फेफड़ों से शरीर के सभी भागों तक लेकर जाती हैं। फोलेट की कमी से गर्भवती माओं में अनीमिया होता है। दिमाग और रीढ़ की हड्डी पर भी असर होता है, जिसे न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट कहते हैं। न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट के बारे में इसी ट्यूटोरियल के पहले भाग में बताया गया है। अब हम आयरन की बात करेंगे, जो खून में हीमोग्लोबिन बनाने के लिए जरूरी होता है और भ्रूण के विकास के लिए भी।
गर्भावस्था में हीमोग्लोबिन कम होने पर ये सब होता है। उच्च रक्तचाप, समय से पहले प्रसव, जन्म से शिशु का वज़न कम होना या गर्भपात। हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को शरीर के ऊतकों और कोशिकाओं तक लेकर जाता है। हीमोग्लोबिन और आयरन की कमी से अनीमिया होता है। स्त्रियों में आयरन की कमी हो सकती है इन वजहों से। मासिक स्राव, पेट में कीड़े या खाने में कम आयरन होना। यदि खाने में फाइटिक एसिड और ऑक्सलेट हो तो भी शरीर आयरन को नहीं सोख पाता। इसीलिए फाइटिक एसिड और ऑक्सलेट्स कम करने के लिए और ताकि पोषक तत्वों को शरीर सोख पाए, खाना पकाने से पहले ये करें, भिगोना या अंकुरित करना या भूनना या तो खमीर उठाना। आयरन की कमी से होने वाले अनीमिया की निशानी है थकान, ताकत की कमी, सांस फूलना, दिल की धड़कन तेज होना और फीकी त्वचा होना। याद रहे, आयरन के साथ साथ विटामिन सी से भरपूर खाने को खाना चाहिए, जिसे कि शरीर आयरन सोख पाए। विटामिन सी शरीर की रोग प्रतिरोधक शक्ति बढ़ाकर इन्फेक्शन से बचाता है। अगला हम सीखेंगे क्यों ज़रूरी है कैल्शियम और विटामिन डी। कैल्शियम सुझाया जाता है क्योंकि वो हड्डियों के बढ़ने में मदद करता है। भ्रूण को कैल्शियम हड्डियों और दांतों के विकास के लिए चाहिए होता है। कैल्शियम की कमी से हड्डियाँ कमज़ोर होती हैं। याद रखें, विटामिन डी से शरीर कैल्शियम सोख पाता है। विटामिन डी पाने का सबसे अच्छा तरीका है 15 से 20 मिनट तक शरीर को सुबह 11 से 3 बजे तक सूरज की रोशनी लगवाएँ। अब हम कोलिन की बात करेंगे, जो कि शिशु की बुद्धि के विकास के लिए बहुत ज़रूरी है। यही याददाश्त बढ़ाता है और ध्यान लगाने की शक्ति भी। इसकी कमी से उम्र के बड़े लोगों को चर्बी वाला कलेजा होता है, गर्भपात और भ्रूण में न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट भी, जो कि इसी ट्यूटोरियल के पहले भाग में बताया गया है। आइए अब जिंक की बात करते हैं, जो ज़रूरी है रोग प्रतिरोधक शक्ति और कोशिकाओं को बढ़ाने के लिए और शरीर में आनुवंशिक चीज़ें और प्रोटीन भी। ये जख्मों को भरने, अंडाशय से अंडे निकालने और स्त्रियों की प्रजनन शक्ति भी बढ़ाता है। ये भ्रूण के बढ़ने के लिए भी ज़रूरी है। जिंक की कमी से स्वाद और सूंघने की शक्ति कम होती है। देर से गर्भनाल बढ़ता है, जिसमें से माँ से भ्रूण तक पोषक तत्व पहुँचते हैं। इसकी कमी से भ्रूण देर से बढ़ता है और फिर शिशु कम वज़न का पैदा होता है। अगला ज़रूरी पोषक तत्व है आयोडीन, जो शरीर के थायराइड ग्रंथि से बने थायराइड हार्मोन की मात्रा बनाए रखता है। माँ में आयोडीन की कमी से गर्भपात या फिर मरा हुआ बच्चा हो सकता है।
और शिशु में जन्म से ही शारीरिक कमियाँ हो सकती हैं या वो पैदाइश से ही कम वज़न का या बौना या मंद बुद्धि भी हो सकता है। मैग्नीशियम अगला पोषक तत्व है जो तंत्रिकाओं को शांत करता है। ये दिमाग में खून की नलियों को आराम देकर ऐंठन और माइग्रेन के सर दर्द से बचाता है। रक्तचाप और दिल की धड़कन भी बनाए रखता है। ये आनुवंशिक चीज़ें बनाने और हड्डियों के विकास में भी मदद करता है। स्वस्थ गर्भावस्था के लिए पोषक तत्व लेने चाहिए। शराब नहीं, जिससे गर्भपात या भ्रूण कमज़ोर हो जाता है। इसके अलावा तंबाकू, सिगरेट, नशा, खुद से दवाई, ज़्यादा मीठा, चाय, कॉफ़ी, मोटापा करने वाला खाना या पीना नहीं लेना चाहिए। इन सब चीज़ों से प्रजनन स्वास्थ्य और गर्भावस्था पर बुरा असर पड़ता है। गर्भवती होने से पहले वज़न पर ध्यान देना चाहिए। कमज़ोर स्त्रियों को छोटे शिशु या समय से पहले पैदा हुए शिशु होते हैं, जो कि गर्भावस्था के सातवें या आठवें महीने में हो जाते हैं। ऐसे शिशु कुछ समय में ही गुजर जाते हैं। ज़्यादा वज़न की स्त्रियों में गर्भावस्था के दौरान शुगर और उच्च रक्तचाप हो सकते हैं, जिस वजह से आगे चलकर नवजात शिशु को तकलीफें हो सकती हैं। इसीलिए गर्भवती होने से पहले स्त्रियों को अपने वज़न को नियंत्रित करने के लिए स्वास्थ्य सेविका को मिलना चाहिए। इसके साथ साथ ज़रूरी है संतुलित आहार खाना, जिसमें शाकाहारी और मांसाहारी खाना हो या फिर दोनों में से सिर्फ़ एक हो। याद रखें, सभी मांसाहारी खाने protein, omega three fatty acids, vitamin B twelve, vitamin B nine, zinc, iron, calcium, choline और विटामिन डी से भरपूर होते हैं। जानवरों से मिलने वाले खाने के अलावा पेड़ पौधों से मिलने वाले खाने जैसे दाल, बाजरा, रागी, अनाज, दाने और बीज भी। रोग प्रतिरोधक शक्ति, मांसपेशियाँ, हड्डियाँ, कलेजा, बाल, त्वचा, आँखें और दिमाग के बनने में मदद करते हैं। दूध की बनी चीज़ें शिशु की हड्डियाँ और दांत बनाने में मदद करते हैं। इसके अलावा पत्तेदार सब्ज़ियाँ और बीज जो कैल्शियम से भरपूर होते हैं, वे भी शिशु की हड्डियाँ और दांतों के लिए ज़रूरी होते हैं। पत्तेदार सब्जियों के अलावा फल भी विटामिन सी से भरपूर होते हैं, जो रोग प्रतिरोधक शक्ति बढ़ाते हैं, आयरन को सोखने में मदद करते हैं और इन्फेक्शन से बचाते हैं। स्त्रियों की जनन शक्ति और शिशु के विकास के लिए मांसाहारी खाने के अलावा फलियाँ, दाने और बीज भी खाने चाहिए। मांसाहारी खाना जैसे मछली, अंडे या दूध से बनी चीजें शरीर में थायराइड हार्मोन को बनाए रखता है, शरीर को बढ़ने में मदद करता है और शारीरिक कमियों से बचाता है। दाने और बीजों में मैग्नीशियम भरपूर होता है जो कि तंत्रिकाओं को आराम देता है और टांगों की ऐंठन से बचाता है। पूर्व गर्भावस्था के पोषण का यह स्पोकन ट्यूटोरियल यहीं समाप्त होता है। IIT Bombay से मैं बेला। किशोरावस्था के लोगों के लिए शाकाहारी खाना बनाने के तरीकों के स्पोकन ट्यूटोरियल में आपका स्वागत है। इस ट्यूटोरियल में हम सीखेंगे इस उम्र में पौष्टिक खाना खाने की जरूरत और कुछ तरीके शाकाहारी खाना बनाने के, जैसे सोयाबीन कटलेट, ज्वार टमाटर का चीला, मूंगफली की सब्जी, बाजरा, ज्वार और सब्जियों की खिचड़ी और भरवा पराठे के साथ सफेद तिल की चटनी। सबसे पहले समझेंगे कि किशोर अवस्था क्या है। ये वो उम्र है जब बचपन खत्म होकर इंसान जवान होने लगता है। 10 से 19 की उम्र को किशोरावस्था कहते हैं। इस उम्र में शारीरिक, मानसिक और सामाजिक विकास जैसे बदलाव आते हैं। देखते हैं इस उम्र में पौष्टिक आहार की जरूरत क्यों बढ़ जाती है। पहली वजह, शारीरिक बदलाव, जैसे लंबाई और मोटापा बढ़ना। दूसरा, शरीर को पौष्टिक तत्वों से मिलने वाले फायदे, बीमारी और गर्भावस्था में। इस उम्र में भावनाओं में भी बदलाव आता है, जैसे तनाव, चिंता और मनोदशा। इस उम्र में समाज में रहने और उठने बैठने का तरीका भी बदलता है, जैसे जीने का तरीका और खान पान में पसंद नापसंद। खाने में पसंद नापसंद दोस्तों के हिसाब से होने लगता है। इन सब बदलाव में अच्छा पौष्टिक आहार बहुत जरूरी है। एक किशोरी को रोज 2000 से 2400 कैलोरीज और 40 से 55 ग्राम प्रोटीन चाहिए होता है। देखते हैं कुछ पौष्टिक शाकाहारी खाना बनाने के तरीके। बनाने से पहले याद रखें, हर रेसिपी में एक कप 250 मिलीलीटर के बराबर है। पहला है सोयाबीन कटलेट। इसे बनाने के लिए चाहिए एक चौथाई कप सोयाबीन, एक चौथाई कप चना दाल, आधा चुकंदर, एक चौथाई कप उबले मटर, दो बड़े चम्मच मूंगफली का पाउडर, एक छोटा चम्मच बेसन, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच आमचूर, नमक स्वाद अनुसार, एक चम्मच सहजन के पत्ते, दो चम्मच सफेद तिल और एक चम्मच तेल। सबसे पहले सोयाबीन को अंकुरित करें। सोयाबीन को रात भर पानी में भिगोएं, फिर छलनी में रखकर पानी निकाल दें और ठंडी सूखी जगह पर रखें।
इस सोयाबीन को रोज दो से तीन बार धोएँ जब तक अंकुर ना निकलें। धोने से सोयाबीन खराब नहीं होगा। सोयाबीन को अंकुरित होने में करीब तीन से चार दिन लगते हैं। अब रात भर चने की दाल को पानी में भिगोएँ। अगले दिन छलनी में डालकर छान लें। प्रेशर कुकर में चने की दाल और अंकुरित सोयाबीन को डालें। एक कप पानी भी और फिर एक सीटी लगवाकर पकाएँ। ठंडा होने पर सोयाबीन और चने की दाल को घोट लें। अब सहजन के पत्तों का पाउडर बनाएँ। मध्यम आंच पर पत्तों को भूनें। ठंडा होने पर मिक्सी या सिलबट्टे पर रखकर पाउडर बना लें। अब कटलेट बनाने के लिए एक बर्तन में घोटे हुए सोयाबीन और चने की दाल को डालें। कद्दूकस किया हुआ चुकंदर और उबले चने भी डालें। फिर मूंगफली पाउडर, बेसन और सहजन के पत्ते और सारे मसाले डालकर अच्छे से मिलाएँ। फिर इस मिश्रण के छोटे कटलेट बनाएँ। कटलेट को सफ़ेद तिल में घुमाएँ। अब तवे पर तेल डालें और कटलेट को दोनों तरफ़ से पकाएँ। सोयाबीन कटलेट खाने के लिए तैयार है। ये cutlet protein, calcium, iron, magnesium, omega three fatty acid से भरपूर है। अगला है जवार टमाटर का चीला। इसे बनाने के लिए चाहिए आधा कप अंकुरित जवार, दो बड़े चम्मच बेसन, एक चम्मच सहजन के पत्तों का पाउडर, एक टमाटर और आधा प्याज, एक बड़ा चम्मच दही, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी, नमक स्वाद अनुसार और एक चम्मच तेल। ध्यान दें कि पत्तों के पाउडर बनाने का तरीका इसी श्रृंखला के अन्य ट्यूटोरियल में बताया गया है। सबसे पहले अंकुरित जवार से हम जवार का पाउडर बनाएँगे। अंकुरित जवार को एक से दो दिन तक धूप में सुखाएँ, फिर धीमी आंच पर उसे भूनें जब तक वो पूरा नहीं सूखता। अब मिक्सी या सिलबट्टे पर डालकर कूट कर पाउडर बनाएँ। चलिए चीला बनाना शुरू करते हैं। जवार के पाउडर और बेसन को एक बर्तन में डाल लें। बाकी की चीजें और मसाले भी, और थोड़ा पानी डालकर अच्छे से मिलाएँ। चीले का मिश्रण गाढ़ा होना चाहिए। तवे को गरम करें और तेल डालें। एक बड़ा चम्मच चीले का मिश्रण तवे पर डालकर फैलाएँ और मध्यम आंच पर दोनों तरफ पकाएँ। जवार का चीला खाने के लिए तैयार है। जवार प्रोटीन, मैग्नीशियम, जिंक और फाइबर से भरपूर होता है। अगर जवार न हो तो रागी, बाजरा या राजगीरा का पाउडर इस्तेमाल करें। चीले को आंवला चटनी या नारियल चटनी, नींबू के अचार, टमाटर की चटनी या दही के साथ खा सकते हैं। आंवला, नींबू, टमाटर, अमरूद, संतरा ये सभी विटामिन सी से भरपूर होते हैं।
अपने खाने के साथ विटामिन सी से भरपूर चीजें भी खाएँ, इससे आपका शरीर आयरन सोख पाएगा। किशोरावस्था में लड़कों के मुकाबले लड़कियों को मासिक स्राव के कारण आयरन की जरूरत ज्यादा होती है। अगला हम सीखेंगे मूंगफली की सब्जी बनाने का तरीका। इसे बनाने के लिए चाहिए आधा कप मूंगफली, आधा कप तुरई, एक मध्यम आकार प्याज, एक छोटा टमाटर, चार से पाँच टुकड़े नारियल, आधा चम्मच कुटा हुआ अदरक लहसुन, एक चौथाई लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई धनिया पाउडर, एक चौथाई हल्दी, आधा चम्मच जीरा, नमक स्वाद अनुसार और एक चम्मच तेल। पहले मूंगफली को रात भर पानी में भिगोएं, फिर प्रेशर कुकर में एक कप पानी के साथ दो सीटी लगवाएँ। अलग से प्याज, टमाटर और नारियल को गाढ़ा घोट लें। कढ़ाई में तेल गरम करें और जीरा, कूटा हुआ अदरक लहसुन डालें। फिर इसमें घोटा हुआ मिश्रण डालें। तोरी के टुकड़े और मसाले डालकर दो मिनट तक पकाएँ। अब कढ़ाई में उबली मूंगफली डालें। रस्सा बनाने के लिए आधा कप पानी डालें और पाँच मिनट तक पकाएँ। मूंगफली की सब्जी तैयार है। अगर मूंगफली ना हो तो छोले, चने, राजमा या काजू इस्तेमाल करें। अगर तोरी ना हो तो आप कद्दू, पड़वल, बैंगन या शिमला मिर्च इस्तेमाल करें। मूंगफली में अच्छे किस्म की चर्बी होती है। इसमें प्रोटीन, मैग्नीशियम, जिंक और एंटीऑक्सीडेंट्स भरपूर होते हैं। दाने और फलियों में फोलेट होता है। किशोरावस्था में जरूरत के हिसाब से लिया गया फोलेट गर्भावस्था के दौरान होने वाली पैदाइशी कमियों से बचाता है। अब हम बाजरा, जवार और सब्जियों की खिचड़ी बनाना सीखेंगे। इसे बनाने के लिए चाहिए राजगीरा या कोदरा या रागी या फिर कांगड़ी। जो चीजें चाहिए वे हैं एक तिहाई बाजरा, एक तिहाई जवार, एक तिहाई हरा चना, एक बड़ा चम्मच मूंगफली, आधा कप सब्जियाँ जैसे कि गाजर, फलियाँ, हरा मटर, आधा मध्यम आकार प्याज, आधा चम्मच जीरा, एक चम्मच कड़ी पत्ते का पाउडर, एक चौथाई लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई हल्दी, नमक स्वाद अनुसार और एक चम्मच तेल या घी। पत्तों के पाउडर बनाने का तरीका इसी श्रृंखला के अन्य ट्यूटोरियल में बताया गया है। शुरू करते हैं। पहले बाजरा और जवार रात भर पानी में भिगोएं। अगली सुबह छान कर रख लें। प्रेशर कुकर में तेल या घी गरम करें और जीरा, कटा हुआ प्याज डालें। अब सब्जियाँ, मसाले, नमक डालकर मिलाएँ। दो मिनट तक पकाएँ और बाजरा, जवार, हरा चना डालें। दो कप पानी डालें।
और तेज आंच पर कुकर को तीन सीटी लगवाएं। फिर धीमी आंच पर 15 मिनट पकाएं। बाजरा, ज्वार और सब्जियों की खिचड़ी तैयार है। इस खाने में प्रोटीन, कैल्शियम, मैग्नीशियम और जिंक भरपूर हैं। अब सीखेंगे भरवा पराठा और तिल की चटनी। इसके लिए चाहिए एक कप गेहूं का आटा, आधा कप काले चने, आधा मध्यम आकार प्याज, आधा चम्मच अजवाइन, एक चम्मच अलसी का पाउडर, आधा चम्मच अमचूर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई लाल मिर्च पाउडर, एक नींबू, नमक स्वाद अनुसार, दो चम्मच तेल या दो चम्मच घी। पहले देखते हैं भुने हुए काले चनों का पाउडर बनाने का तरीका। तवे को गरम करें और चने को दो से तीन मिनट तक भून लें। लगातार हिलाएं ताकि चने जल न जाएं। भूनने के बाद चनों को ठंडा होने दें। अब भुने चनों का पाउडर बना लें। पराठे में भरने के लिए चने के पाउडर के साथ कटा प्याज मिलाएं। लाल मिर्च, आमचूर, धनिया पाउडर, नमक भी डाल लें। नींबू का रस और पानी भी मिलाएं। पराठा बनाने के लिए अलग बर्तन में गेहूं का आटा, अलसी, अजवाइन और नमक डालें। फिर ज़रूरत के जितना पानी डालकर गूंद लें और पेड़े बना लें। फिर बेलकर पराठा बनाएं और उसके अंदर चने का मिश्रण भरें। भरे हुए मिश्रण को अच्छे से पराठे में लपेट लें। फिर दोबारा बेलकर पराठा बनाएं। गरम तवे पर पराठे को दोनों तरफ से सेकें। भरवा पराठा खाने के लिए तैयार है। भरने के लिए काले चने अगर ना हो तो ये इस्तेमाल करें। उबले चने की दाल या उबला हुआ अंकुरित हरा चना। पराठे को तिल की चटनी के साथ परोसें। तिल की चटनी बनाने के लिए चाहिए एक चौथाई कप सफ़ेद तिल, एक बड़ा चम्मच चना दाल, चार से पाँच ताज़े नारियल के टुकड़े, तीन से पाँच इमली के टुकड़े, एक साबुत लाल मिर्च, दो से तीन लहसुन की कलियां, एक चम्मच जीरा, नमक स्वाद अनुसार और एक चम्मच तेल। तेल को तवे पर गरम करें और तिल, चना दाल, लहसुन, नारियल, लाल मिर्च, जीरा डालकर दो मिनट भूनें। आंच से उतारने के बाद नमक और इमली डालें, फिर सबको कूट लें। आधा कप पानी डालकर अच्छे से घोट लें। तिल की चटनी अब तैयार है। इसमें प्रोटीन, कैल्शियम, मैग्नीशियम, जिंक और फोलेट भरपूर है। ये पोषक तत्व मांसपेशियों और हड्डियों के विकास के लिए जरूरी हैं। जरूरत के हिसाब से कैल्शियम बचपन से ही लेना चाहिए।
कैल्शियम की कमी से आगे जाकर औरतों की हड्डियाँ कमज़ोर और नरम पड़ जाती हैं। इन सिखाए गए खाना बनाने के तरीकों में ऐसे पोषक तत्व भरपूर हैं जो किशोरावस्था में शरीर के बढ़ने के लिए ज़रूरी हैं। किशोरावस्था के लोगों के लिए शाकाहारी खाना बनाने के तरीकों का यह स्पोकन ट्यूटोरियल यहीं समाप्त होता है। IIT Bombay से मैं बेला टोनी आपसे विदा लेती हूँ। हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद। किशोरावस्था के लोगों के लिए मांसाहारी खाना बनाने के तरीकों के स्पोकन ट्यूटोरियल में आपका स्वागत है। इस ट्यूटोरियल में हम सीखेंगे किशोरावस्था क्या है, किशोरावस्था के दौरान पोषण की जरूरत और मांसाहारी खाना बनाने के तरीके, जैसे कि पालक के साथ अंडे की भुर्जी, बकरे के पाया का सूप, बकरे की कलेजी और फेफड़े की करी, सूवा के पत्तों के साथ मुर्गी का कीमा और मछली की करी। सबसे पहले समझेंगे कि किशोर अवस्था क्या है। ये वो उम्र है जब बचपन खत्म होकर इंसान जवान होने लगता है। 10 से 19 की उम्र को किशोर अवस्था कहते हैं। इस दौरान ताकत और प्रोटीन की जरूरत बहुत ज्यादा होती है, क्योंकि इस उम्र में शारीरिक, यौन संबंधी, मानसिक और सामाजिक विकास जैसे बदलाव आते हैं। एक किशोरी को रोज 2000 से 2400 कैलोरीज और 40 से 55 ग्राम प्रोटीन चाहिए होता है। पर्याप्त मात्रा में सूक्ष्म पोषक तत्व भी बहुत ज़रूरी होते हैं, जैसे कि iron, calcium, magnesium, zinc, folate और विटामिन बी ट्वेल्व। किशोरावस्था में पौष्टिक खाना खाने की ज़रूरत इसी श्रृंखला के अन्य ट्यूटोरियल में समझाया गया है। इस उम्र में पौष्टिक खाना खाने की ज़रूरत को समझने के बाद हम शुरू करेंगे खाना बनाने के तरीकों से। पहला है पालक के साथ अंडे की भुर्जी। इसे बनाने के लिए चाहिए एक अंडा, आधा कप पालक, एक छोटा प्याज और एक हरी मिर्च, आधा चम्मच पीसा हुआ अदरक लहसुन, आधा चम्मच हल्दी, नमक स्वाद अनुसार, दो चम्मच तेल या मक्खन। चलिए शुरू करते हैं। बर्तन में तेल या मक्खन गरम करें। उसमें पिसा हुआ अदरक लहसुन, हरी मिर्च और कटा प्याज डालें। फिर दो मिनट तक भूनें। अब हल्दी और कटी पालक डालें और फिर अंडा भी तोड़कर डाल लें। सभी चीज़ों को अच्छे से मिलाएँ। अंडे को दो मिनट तक मध्यम आंच पर पकने दें। अंडा पालक की भुर्जी तैयार है। अगला सीखेंगे मटन पाया सूप। इसके लिए चाहिए 200 ग्राम या फिर एक मटन की पूरी टांग, आधा मध्यम आकार कटा प्याज, आधा चम्मच पिसा हुआ अदरक लहसुन, आधा चम्मच सभी खड़े मसाले, एक चम्मच हल्दी, नमक स्वाद अनुसार और एक चम्मच बेसन। मटन के पाया को अच्छे से धोकर साफ करें। इन पर आधा चम्मच हल्दी लगाएँ। 15 से 20 मिनट तक रखें, फिर धो दें।
धोने से पाया से गंध हट जाएगी। कुकर में पाया और कटा प्याज डालें। फिर खड़े मसाले, पिसा हुआ अदरक लहसुन, हल्दी और नमक भी डालें। एक कप पानी डालकर कुकर को बंद करें। तेज आंच पर एक सीटी लगवाएं। आंच को धीमा करें और 15 से 20 मिनट तक पका लें। कुकर के ठंडा होने पर ही उसे खोलें। जब कुकर में मटन का पाया पकने के लिए रखें, तब अलग से बेसन को दो बड़े चम्मच पानी में घोलकर पतला घोल बनाएं। फिर इस घोल को कुकर में पके सूप में डालकर मिलाएं। फिर इसको उबालें और धीमी आंच पर दो मिनट तक पकाएं। मटन पाया सूप तैयार है। अगला है मटन के कलेजी और फेफड़े की करी। इसे बनाने के लिए चाहिए 100 ग्राम मटन की कलेजी और फेफड़े, एक मध्यमाकार प्याज और टमाटर कटा हुआ, एक चम्मच पिसा हुआ अदरक लहसुन, एक बड़ा चम्मच दही, एक चौथाई चम्मच हल्दी, एक चम्मच गरम मसाला पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, दो चम्मच तेल या घी। मटन की कलेजी और फेफड़े को अच्छे से धो लें। कुकर में तेल डालकर उसे गरम करें। उसमें कटा प्याज डालकर भूरा होने तक भूनें। फिर कटा टमाटर, पिसा हुआ अदरक लहसुन डालकर मिलाएं। अब कलेजी और फेफड़े को डालें। खड़े मसाले, दही भी डालें और अच्छे से मिलाकर पाँच मिनट तक भून लें। फिर एक कप पानी डालकर कुकर को ढक दें और मध्यम आंच पर 15 मिनट तक पकाएं। मटन के कलेजी और फेफड़े की करी तैयार है। इसको बाजरा या ज्वार की रोटी के साथ परोसें। अगर मटन के फेफड़े और कलेजी ना हो तो आप मुर्गी की कलेजी और दिल इस्तेमाल करें। चौथा हम सीखेंगे मुर्गी का कीमा सूवे के पत्तों के साथ। इसे बनाने के लिए चाहिए 100 ग्राम मुर्गी का कीमा, एक कप सूवे के पत्ते, आधा मध्यमाकार प्याज, आधा मध्यमाकार टमाटर, एक चम्मच पिसा हुआ अदरक लहसुन, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक चौथाई चम्मच धनिया पाउडर, नमक स्वाद अनुसार और एक चम्मच तेल या घी। बर्तन में तेल गरम करें। उसमें कटा प्याज और पिसा हुआ अदरक लहसुन डालें। जब तक प्याज हल्का भूरा होने लगे तब तक भूनें। अब टमाटर, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी और धनिया पाउडर भी डालें। अच्छे से मिलाएं और नमक डाल दें। फिर मुर्गी का कीमा डालकर चार से पाँच मिनट तक पकाएं। आधा कप पानी डालें और बर्तन को ढक दें। धीमी आंच पर पाँच मिनट तक पकाएं। कटे हुए ताज़े सूवे के पत्ते डालें, अच्छे से मिलाएं और मध्यम आंच पर पाँच मिनट तक पकाएं। मुर्गी का कीमा सूवे के पत्ते के साथ तैयार है। आखिरी हम सीखेंगे मछली की करी। इसके लिए चाहिए 100 ग्राम या दो टुकड़े रोहू, एक छोटा प्याज, टमाटर, एक बड़ा चम्मच मूंगफली, तीन से चार टुकड़े नारियल, एक चम्मच जीरा, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी, नमक स्वाद अनुसार और दो चम्मच तेल या घी। याद रखें कि ये करी आपके इलाके में मिलने वाली किसी भी मछली से बनाई जा सकती है। शुरुआत करें मूंगफली को बर्तन में धीमी आंच पर भूनकर। लगातार मिलाएं ताकि मूंगफली जल न जाए। फिर उसे ठंडा होने दें। ठंडा होने पर दोनों हथेलियों के बीच रगड़कर उसका छिलका निकालें। फिर प्याज, टमाटर, मूंगफली, जीरा और नारियल को पीस लें। बर्तन में तेल गरम करें और पिसा हुआ मसाला डालें। लाल मिर्च, हल्दी, धनिया पाउडर और नमक भी डाल दें। फिर दो से तीन मिनट तक भूनें और मछली के टुकड़े और एक कप पानी भी डालें। अब उबालें। बर्तन को ढक दें और धीमी आंच पर पाँच मिनट तक पकाएं। पकाने के बाद कटा धनिया डालें। मछली की करी खाने के लिए तैयार है। इस ट्यूटोरियल में बताए गए सभी खानों में ये सब भरपूर हैं। Protein, fat, iron, vitamin B twelve, zinc, magnesium और फोलेट। चलिए अब इनके फायदे देखते हैं। पहला है मुर्गी, मछली, अंडे और मटन में भरपूर होता है पूरा प्रोटीन। दूसरा, मांसाहारी खाने में जो आयरन होता है उसे शरीर आसानी से सोख लेता है। किशोरियों में मासिक स्राव के कारण आयरन की जरूरत ज्यादा होती है। कम आयरन से थकान रहती है, त्वचा पीली दिखती है और इन्फेक्शन का खतरा भी ज्यादा होता है। आयरन दुबली मांसपेशियों के विकास और खून के कोशिकाओं की मात्रा बढ़ाने के लिए जरूरी होता है। तीसरा है मछली जैसे कि बांगड़ा, रावस, गोबरो, चूरा, हिल्सा और पेड़वे। इन सभी में ओमेगा थ्री फैटी एसिड भरपूर होता है। बुद्धि और दृष्टि के विकास के लिए ये जरूरी होते हैं। ध्यान दें कि मांसाहारी खाना, दूध और दूध से बनी चीजों में ही विटामिन बी ट्वेल्व होता है। विटामिन बी ट्वेल्व से रक्त की कोशिकाएं बनती हैं, ताकत बढ़ती है और तंत्रिकाओं का काम चलता रहता है। इससे गर्भावस्था के दौरान भ्रूण का स्वस्थ विकास होता है। मांसाहारी खाने में और अंडों में जिंक होता है। जिंक किशोरावस्था में शरीर के विकास, अनुभूति और यौन अंगों के परिपक्वता के लिए बहुत जरूरी होता है। इसीलिए संतुलित आहार खाना बहुत जरूरी है। हमें अलग-अलग तरह के मांसाहारी और शाकाहारी खाना खाने चाहिए। यह ट्यूटोरियल अब यहीं समाप्त होता है। मैं बेला टोनी आपसे विदा लेती हूँ। हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद।